दिपिका कक्कर यानि की सोनाक्षी यानि की ससुराल सिमर की सिमर जी हाँ इन्होंने हर सीडियल में संसकारी बहु के रोल निभाएं अब आपको बता दे कि रियल लाइफ में भी जो दिपिका हैं वो काफी संसकारी हैं ऐसे में अब जब रमजान का पाक महीना है और लॉकडाउन भी है तो दिपिका अपने घर पर है और घर पर वो टाइम स्पेंड कर रही है अपनी फैमली के साथ और ऐसे में वो बहुत सारे फोटो को अपलोड कर रही है जिसमें वो फैमली के साथ है अब आपको बता दें कि अब क्या है पूरा माजरा, क्यों दिपिका और शोयब को आया बेहत गुसा तो आपको बता दें कि शोयब एक दिल लाइफ चैट पर थे जहां पर वहां पर वो अपने फैन से बात कर रहे थे फैन से बात करते हुए एक फैनस ने बड़ा ही अजीब सवाल शोयब से कर दिया जी हां एक ऐसा सवाल जिसे सुन कर शोयब को आगया बेहत गुसा वो फैनस शोयब से पूछता है कि दिपिका जी हमेशा सलवार सूट में क्यों होती है क्या आपकी फैनली फोर्स करती है यह सुनने के बाद शोयब जो है वो काफी गुस्से में आ जाते हैं शोयब कहते है इसका जवाब मैं आपको देना जरूरी नहीं समझता सच में जानता हूँ मेरी वाइफ जानती है बाकी जिसकी जैसी सोच वैसे ही सवाल उपर वाला आपको खुश रखे वेल सोयम ने बड़े अच्छे से जवाब दे दिया और फिर इसके बाद दिपिका कहां पीछे रहने वाली थी दिपिका भी दूसरे दिन एक बड़े ही प्यार इसे ड्रेस सलवार सूट कह ले उसमें उन्होंने अपनी एक फोटो डाली और फोटो में उन्होंने लिखा वेन डे लाफ एट यू विकॉज यॉर डिफरेंट लाफ बैक एट देम विकॉज आर आल दे सेम जी हां दिपिका ये लिखकर अपने ट्रॉलर्स को जो कि इस तरीके से गंदे सवाल पूछते हैं उन्हें जवाब दे डालती हैं वैसे दिपिका और शोयब की फैमिली जो हैं बहुत अच्छे से एक साथ मिलकर रहते हैं जहां शोयब की जो अम्मी है वो डिपिका को बहुत प्यार करती और मदसजी के मौके पर सोब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्ते और नेकी दिपिकालि 156 पेद लिखंडकते हैं बैटी जैसा खियाल दोकर रखते हैं मेरा घर में वेल अब सच मुच ये तो उनके घर का मामला है और किसी भी फैंस को इस तरीके का सवाल पूछने का कोई हक नहीं बनता है वेल आपका क्या कहना है हमें जरूर कॉमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं